नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों आशा करता हूँ आप सब लोग ठीक हैं। दोस्तों आज हमारे YouTube channel को पूरा एक साल हो गया, यानी कि 28 जून सन 2020 है आज, और मैंने इसको स्टार्ट किया था 28 जून सन 2019 को मैंने इसको स्टार्ट किया था। तो हमने जब स्टार्ट किया था इस चैनल को तो मैंने ज़ीरो से शुरुआत की थी, और आज हमारा जो यूट्यूब परिवार है वो करीब दो लाख पचास हज़ार होने वाला है। तो आप सभी का दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी भाइयों बहनों का, और जो मेरे से बड़े हैं मेरे से छोटे हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने अपना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो को देखा, उसको लाइक किया, उसको शेयर किया, उस पर बहुत सारा प्यार दिया। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों मेरा नाम मनीष है और मैं राजस्थान के अलवर ज़िले के ढाडोली गांव का रहने वाला हूं। मैंने इस चैनल को स्टार्ट किया था। मैंने उससे पहले भी यूट्यूब पर वीडियो बनाए थे तो उन पर ऐसा खास रिस्पॉन्स नहीं मिला, तो मैंने ये मूवी शूटिंग लोकेशन दिखाना चालू किया था। तो मेरे यहाँ पे करण अर्जुन फिल्म बनी थी, और अभी मैं जो इस वीडियो को बना रहा हूँ तो मैं सिलीसेढ़ में एक जगह है, सिलीसेढ़ झील के पीछे, तो वहाँ पर शूट कर रहा हूँ इस वीडियो को, क्योंकि यहीं मैंने पहले कुछ दो तीन वीडियो इसी जगह के बनाए थे। इधर मगरमच्छ भी रहते हैं पीछे, मैं दिखाऊंगा आप लोगों को, अभी एक पड़ा है उधर पीछे, इसमें मगरमच्छ भी हैं। तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं हमारे चैनल में जो मैंने ये बनाया, एक साल हो गया इसको, और इसमें क्या-क्या कठिनाई आई, मैंने क्या-क्या इससे किया, कितने पैसे कमाए, तो सारी बात आज इस वीडियो में हम करते हैं। दोस्तों जब मैंने इस चैनल पर पहली वीडियो डाली थी तो मालाखेड़ा रेलवे स्टेशन की, तो मैं वहाँ पर वीडियो बनाने के लिए गया था। तो क्या हुआ था, मेरे से गलती से जो मेरी गाड़ी थी रॉयल इनफील्ड बुलेट, तो वो क्या हुआ था कि एक रास्ता नहीं था वहाँ जाने के लिए, तो मैंने क्या उस पर प्लेटफॉर्म पे उसको चढ़ा दिया था, क्योंकि वो गलती से बस मेरी गलती थी उसमें, और वहाँ पे जो गार्ड था उसने भी नहीं रोका, तो वहाँ पे मेरे को उसी दिन सज़ा मिल गई थी। तो मैं उस दिन निराश हो गया, मैंने कि यार पहले दिन वीडियो बनाने आया हूँ और आज यार ऐसा हो गया। फिर मैंने सोचा कि चलो यार अब तो वीडियो बनानी है, चाहे कुछ भी हो जाए, कैसे भी वीडियो बनानी है। तो मैंने वीडियो बनाना चालू किया, तो करीब तीन महीने तक मेरा जो चैनल है तो इस पर करीब तीन महीने में नौ सौ सत्तर सब्सक्राइब हो गए थे। फिर उसके बाद में मैंने कई और वीडियो भी डाले तो कुछ ऐसा चल नहीं पा रहा था। फिर मेरे एक दोस्त है, मैं उसका नाम नहीं लूँगा, उसका एक बड़ा चैनल है। मैंने उससे बोला कि यार भाई मेरी एक तू पोस्ट लगा दे यार। तो उसने बोला कि यार मैं पोस्ट नहीं लगाऊंगा। मैंने कि चलो कोई बात नहीं, मैंने कि मैं उस टाइम निराश हो गया था। मैंने कि यार चलो प्रमोट भी नहीं कर रहा कोई। फिर मैंने कि यार चलो कोई नहीं, वीडियो लगाते हैं, अगर लोगों को अच्छा लगता है तो ठीक है, नहीं लगता तो भी ठीक है, वीडियो बना के डालते हैं, लोगों को जानकारी देते हैं। तो मैंने वीडियो लगाना कंटिन्यू रखा था। फिर उसके बाद में मेरा एक वीडियो वायरल हो गया था करण अर्जुन का घर वाला। उस दिन क्या हुआ था, जब मैं उस वीडियो को बना रहा था तो मेरा फ़ोन भीग गया था पानी में, और मैंने उस दिन दो तीन वीडियो शूट कर लिए थे, तो वो फ़ोन भीग गया था और वो ख़राब हो गया था। मैं हो गया था और निराश। फिर मेरा फ़ोन ख़राब हो गया तो मैं फिर क्या करता, भाई के फ़ोन में जो मैं वो वीडियो थी उनको कॉपी करके एडिट करके डालता रहा लैपटॉप से। फिर मैंने जैसे तैसे पैसे जुटा कर इधर उधर से तो मैंने फ़ोन ले लिया नया। और पहले जब मेरे पास कोई ऐसा संसाधन भी नहीं था, मेरा फ़ोन की क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, क्योंकि मेरे पास रेडमी का वाई टू मोबाइल था, उस समय वीडियो बनाता था। उस टाइम मेरे पास ट्राईपोड भी नहीं था, और ऐसा मैंने पहले एक ट्राईपोड लिया था, उसका मैंने अनबॉक्सिंग का वीडियो डाल रखा है। मेरा एक दोस्त है जिसका नाम है मनीष, मेरा नाम राशि है। तो उस टाइम मेरे पास क्या पैसे नहीं थे, तो मैंने इधर उधर दोस्तों से ही पैसे इकट्ठा किए थे। मैंने उससे बोला कि मनीष भाई यार मेरे को कुछ पैसे चाहिए, तो मुझे यार एक ट्राईपोड ख़रीदना, तो वीडियो बनाना। उसने बंदे ने मतलब बोला कितने चाहिए, मैंने कहा यार मेरे को सोलह सत्रह सौ रुपये चाहिए। तो बस बात ही चल रही थी फ़ोन पे, तो उसने मेरे को पैसे ट्रांसफ़र कर दिए, तुरंत गूगल पे कर दिए। तो मनीष भाई बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरा मुश्किल वक्त में साथ दिया था। और काफ़ी जब मैंने वीडियो बनाया तो तीन महीने तक करीब मेरा तीस हज़ार रुपये का खर्चा हो गया था चैनल पर, क्योंकि मैं जाता दूर दूर वीडियो बना के लाता, तो बाइक का पेट्रोल भी, फिर खाने पीने का भी सारा, तो तीस हज़ार का आसपास मेरा खर्चा हो गया था। जब मेरा करण अर्जुन वाला घर वाला वीडियो वायरल हुआ था तो उसमें क्या था, उसने मेरे चैनल को मोनेटाइज करा दिया, सब्सक्राइबर उसने मेरे को बहुत दिए, बहुत सब्सक्राइब दिए, और रियल टाइम अच्छा चल रहा था उस टाइम, तो मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया था। फिर मेरा सौ डॉलर नहीं हो पाए थे, पर मैंने उम्मीद नहीं छोड़ी, मैंने कि हाँ अब तो चैनल मोनेटाइज हो गया, अब तो अर्निंग आएगी आएगी, अब तो वीडियो बनानी है। तो मैं वीडियो बनाता ही चले गया। फिर मैंने फ़ोन ले लिया था एक Vivo Y sorry Vivo Z one X, Vivo का जेड वन एक्स मैंने फ़ोन ले लिया था। फिर उससे मैंने वीडियो बनाया था। उसके बाद में आप लोगों को ढेर सारा प्यार मुझे मिला। धीरे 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 मैं वीडियो बनाता चले गया। फिर मैं नदिया के पार वीडियो बनाने के लिए गया था, वहाँ पे मेरे को अखिलेश दादा मिला था, तो उसने हमको वहाँ पे सपोर्ट किया। तो अखिलेश दादा को भी बहुत बहुत धन्यवाद कि उन लोग उन्होंने मेरे को सपोर्ट किया। वहाँ पर मेरा कोई जानकार नहीं था, तो उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया था।
और मैं हर जगह गया था तो मेरे को लोगों का सपोर्ट बहुत मिला, प्यार बहुत मिला आप सभी का। आप लोग मेरी वीडियो को देखते हो, शेयर करते हो, आप सबका प्यार है दोस्तों। मैं एक निकला हूँ, एक उम्मीद लेकर एक यात्रा पर निकला हूँ, तो आप लोगों से यही उम्मीद करूँगा कि आप लोग मेरे को आगे भी निराश नहीं करोगे। आज एक साल में हमारा जो परिवार है वो इतना हो गया, तो आगे सभी आप लोगों के सपोर्ट से सब कुछ अच्छा ही चलता रहेगा। मेरी वीडियो को देखते रहो, इंजॉय करते रहो। मैं आप लोगों के लिए कोशिश करूँगा अच्छे से अच्छे वीडियो लाने के लिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, आप लोगों के लिए दूर दूर जाता हूँ। आप लोगों ने देखा होगा कहाँ कहाँ मैं गया था वीडियो बनाने के लिए, कैसे कैसे। और मैंने काफ़ी मतलब ऐसी परेशानियाँ झेली हैं। पहले पहले मैंने फैक्ट्रियों में भी बहुत काम किया था, क्योंकि मेरी परिवार की जो थोड़ी आर्थिक स्थिति पहले ख़राब थी। बाद में जब हम बचपन में तो छोटे, बचपन में तो खैर सभी छोटे रहते हैं, तो मैंने दसवीं क्लास पास किया था। उसके बाद में मैं फैक्ट्रियों में काम करने लग गया था। उसके बाद में मैं फैक्ट्रियों में काम करने के बाद में बस धीरे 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 ऐसे ही करते गया। फिर मेरे को मेरे घर वालों ने एक बाइक दिलाई थी। मैंने जिद किया था घर वालों से कि मेरे को तो बुलेट ही लेनी है, बुलेट ही चलाऊंगा मैं तो। तो मेरे घर वालों ने मेरे को मेरी जिद के ऊपर ये गाड़ी दिलाई थी। आप लोग सोचते होंगे कि कोई बड़े परिवार से नहीं, भाई मैं एक सिर्फ ज़्यादा अच्छे परिवार से नहीं हूँ, मिडिल परिवार से ही हूँ, ज़्यादा अच्छा मेरा परिवार नहीं है। तो ये नहीं कि ले भाई कोई मेरे को कोई कमाने वाला कोई नहीं, मैं तो खुद ही कमाता हूँ और खुद ही सब कुछ करता हूँ। आप सभी को पता है मेरी शादी भी हुई है, मेरे दो बच्चे भी हैं, तो मैं तो खुद ही कमाता हूँ और खुद ही सब कुछ करता हूँ। किसी के मतलब <laughs> किसी के आस नहीं देखता कि मेरे को कोई देगा या नहीं देगा। तो इसलिए मैंने पहले बहुत काम किया था फैक्ट्रियों में, और अभी भी ये एक काम ही है जो मैं कर रहा हूँ, आप लोगों की सेवा में लगा हुआ हूँ। मेरे को इस यूट्यूब के चलते हुए मेरे को काफ़ी अच्छे दोस्त मिले, जिन्होंने मेरे से बोला भी है कि अगर तुम्हें कोई परेशानी आए तो मनीष भाई आप बेझिझक हमें फ़ोन कर देना, अगर जैसी भी परेशानी हो। तो मैं तो यही बोलूँगा आप लोगों से कि आप यही दुआ करो ऊपर वाले से कि मेरे को ऐसी परेशानी ही नहीं आए, ताकि मेरे को कोई दिक्कत आए ऐसी ना। तो आप लोगों का बहुत सपोर्ट है। बस मैं समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या बोलूँ क्या नहीं बोलूँ, क्योंकि बस ये मान लो कि खुशी से मेरे आंसू ही नहीं निकल रहे। बाकी मैं बहुत खुश हूँ, सही बताऊँ आपको ना यार, एक साल हो गया तो <laughs> आप सभी को प्यार मिला तो आंसू निकल आए, बस पूछो मत। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। कभी अब जो बाकी रह गई हैं बातें तो आप लोगों से दोबारा करूँगा यार, सो समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। तो आप सभी के लिए, अरे यार मेरे को समझ ही नहीं आ रहा मैं क्या बोलूँ क्या नहीं बोलूँ। हाँ। चलो बातें करते हैं। हाँ।
और दोस्तों मैं, मैं अभी कुछ दिन पहले आपको पता है कि मैं बॉम्बे गया था, तो मेरा एक दोस्त है जिसका नाम है गुड्डा ढिमोले। उसका नाम तो खैर वृत्तांत ढिमोले है, पर उसको प्यार से लोग गुड्डा ही बोलते हैं। तो उन्होंने जब मैं बॉम्बे गया था तो उन्होंने मेरे को सपोर्ट किया था वहाँ पर। उनकी वजह से मैं जो अमिताभ बच्चन जी की जो भूतनाथ मूवी आई थी, तो उसके जो डायरेक्टर हैं विवेक शर्मा जी, तो उनसे मेरी मुलाकात हुई और मेरे को एक ऑफ़र मिला था उनके साथ में। उन्होंने मतलब उनकी एक फ़िल्म आई थी ए गेम कॉल रिलेशनशिप, तो उसकी स्क्रीनिंग थी, यानी कि जो पहली बार वीडियो वो फिल्म को देखते हैं, तो उनके साथ मुझे फ़िल्म देखने का मौका मिला। और उदय दहिया जी हैं जो मेरा जो गुड्डा भाई है उसका फ्रेंड है, वो बॉलीवुड फिल्मों में काम करते हैं, जैसे राजपाल यादव जी के साथ उनकी फिल्म आई थी कड़के कमाल के, तो उनसे मेरे को मिलने का मौका मिला उनका, मैंने उनसे इंटरव्यू भी लिया, बातें भी करी थी कुछ उस टाइम, क्योंकि वो भी जल्दी में थे तो मैं भी वहाँ से आने वाला था, इसलिए मैंने उनसे कुछ बात भी की थी। मेरे को बहुत अच्छा लगा था उनके साथ में। और फिर मैं मतलब मेरे को बॉम्बे में मैं जिस काम से गया था वो मेरा काम हो गया था। मैं वीडियो बनाने के लिए नहीं गया था, मैं तो किसी काम से गया था, पर मैंने कुछ वीडियो भी वहाँ के बना कर डाले थे। तो गुड्डा भाई का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मेरे को सपोर्ट किया अपने साथ लेकर के। और सबसे बड़ी बात यह है कि मैं मतलब उन्होंने मेरा खर्चा सारा उन्होंने ही उठाया था। मैं मना कर रहा था उनसे, पर वो मेरे से बोले कि जब तू कमाने लायक हो जाए तो तब मेरे ऊपर खर्च करना, अभी तू कुछ नहीं देगा। तो मैंने मेरे से उन्होंने पैसे भी नहीं लिए थे। <laughs> और आप सभी का बाकी सारा तो प्यार है कि उम्मीद करूंगा आप लोगों से दोस्तों। मैं ज़्यादा तो कुछ बताऊंगा नहीं, क्योंकि मेरे बारे में ज़्यादा तो ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं है। अगर बस आप लोगों से यही बोलूँगा कि आप लोग मेरी वीडियो को देखते रहना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करते रहना। तो आज के लिए इतना ही, मिलूँगा आप लोगों से अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से लव you, जय हिंद।